किंतु सबसे बड़ी परेशानी वहाँ पर पानी की थी। पानी के लिए आप कम से कम तीन से चार किलोमीटर आपको चल के जाना ही पड़ेगा और ये बहुत कठिन कार्य था कि चार किलोमीटर आप रात रात भर जाप करें, दिन भर आप अपनी सुविधाओं के लिए सारी चीज़ों को आगे करें। किंतु यहीं पर ही एक विशेष कृपा कह लीजिए या आशीर्वाद कह लीजिए या कुछ भी कह लीजिए कि जैसे ही भीतर ये आया कि पानी की व्यवस्था क्या होगी, एक व्यक्ति साइकिल पे दोनों तरफ बड़े बड़े प्लास्टिक के नीले रंग के बड़े बड़े डब्बे जिसमें पानी था, पैदल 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 लेके जा रहा था, दूर जा रहा था, बहुत पास नहीं था। तो मुझे लगा कि शायद आसपास कुछ होगा, तभी ये व्यक्ति यहाँ से जा रहा है। तो मैंने आवाज़ लगाई तो वो डरा, वो डरा क्योंकि जो कपड़े मैं पहनता था काले रंग के, जिस प्रकार से मैं अघोर के साधना काल में रहता था और इस साधना में नहाना इत्यादि बिल्कुल भी अलाउड नहीं था। जो भी नहाना था वो मुझे चिता की भस्म है उसी से ही स्नान करना था। चिता वहाँ पे थी नहीं तो राख बना के उसी से ही स्नान करना था। दौड़ते हुए मैं उसके पास भागा कि कहीं वो भाग ना जाए। बहुत देर तक मैंने उसका पीछा किया। पैरों पे घास चुभ रही थी, सूखी सूखी घासें, जैसे धान कटने के बाद, कटाई होने के बाद जब उसमें छोटे छोटे वो कांटेदार बच जाते हैं। कैसे कैसे बचते बचते लहूलुहान होते होते मैं वहां तक पहुंचा कैसे भी करके। उससे मैंने प्रार्थना करी कि मुझे पीने के लिए पानी दें। उसने साफ मना कर दिया कि मैं आपको नहीं दे सकता हूं, आप कौन हैं, यहाँ पे क्या कर रहे हैं ऐसी खतरनाक जगह में। अब उसको जब दस पंद्रह मिनट चलते चलते, वो रुक भी नहीं रहा था, चलते चलते उसको मैंने समझाया, धूप थी बहुत ज़्यादा, तो उसको मैंने जितना प्रयास हो सकता था समझाया और उसने कहा कि ठीक है, लाइए अपनी बोतल में आपको पानी दे देता हूँ। मेरे पास कोई बोतल भी नहीं थी। मैं भागते समय वहाँ से निकलते समय ये सब लाना ही भूल गया कि मुझे कुछ चाहिए भी। खैर, बहुत देर ढूंढने के बाद एक टूटा हुआ डब्बे का धरातल आधा कटा हुआ मुझे मिला। उसको ही मैंने उससे भरा और उसने कहा कि मैं यहाँ से प्रतिदिन आता हूँ, मैं आपको थोड़ा बहुत दे दिया करूँगा। इतनी विशेष कृपा है कि वहाँ पानी का कोई साधन नहीं है और वो व्यक्ति भी बहुत दूर जाता था पानी लेके प्रतिदिन अपने घर के लिए, क्योंकि एक ही घर उसका उतनी दूर था उस गांव में बचा हुआ, बाकी सब पलायन कर चुके थे और उस स्थान से भी बहुत दूर उसका अपना घर था। बहुत कठिनाई से वो मैं जल उतनी दूर से बचा बचा के अपने पास तक ला पाया और पूरा दिन मैं अगले दिन तक मैं उसी पानी को ही चलाता था। मलमूत्र त्यागने में किसी भी शुचिता का ध्यान नहीं रखना था इस साधना में। इस साधना में धीरे धीरे कुछ दिन के बाद जब जैसे जैसे अनुभव बढ़ते चले गए, गुरु आदेश से इसमें मल का भी लेपन करके साधना करनी थी। एक ऐसी एक्सट्रीम अवस्था थी, एक ऐसी उच्च अवस्था थी जिसमें आप अपने सारे स्वरूप को भूल जाते हैं, आप अपने जितनी भी मान्यताएं हैं उसको भूल जाते हैं। कैसे आप मल को पूरे शरीर पे अपने ही मल को लगा के बैठेंगे, कैसे धोएंगे, कैसे रहेंगे, क्या बदबू नहीं आएगी, क्या घिन नहीं आएगी, क्या कुछ रोकेगा नहीं भीतर से? कि सब भाव दशाओं को दमित करके अगर कोई साधक बैठता है तो वो नहीं बैठ सकता। वो जितना ज़्यादा दमन करेगा उतना ज़्यादा उसको उस अवस्था से बहुत ज़्यादा उठने का मन करेगा। उस अवस्थाओं को मैंने स्वीकारा क्योंकि ये वो मार्ग था। और अगर मार्ग में आप चल रहे हैं तो आप ये चाहें कि मार्ग आपके अनुसार हो तो ऐसा नहीं होगा। मार्ग तो अपने मार्ग के अनुसार होगा।
तो शुरुआत में बहुत कठिनाई हुई समझने में, लेकिन इष्ट और गुरु कृपा के कारण स्वतः ही भीतर उतर गया कि ये अवस्था भी बहुत आवश्यक है साधकों के लिए पार करना। दूर से इसको घृणा करना, ये गलत है, ये गलत मार्ग है, ये एक बहुत आनंददायक स्थिति है, बहुत मज़ेदार स्थिति है कि दूर से भी किसी चीज़ को आप बुरा या भला कह सकते हैं। लेकिन जब भीतर से आप उससे होके गुजरते हैं तब उसकी सत्यता का आपको भान होता है, तब आपको उसकी ऊर्जा का भान होता है कि वहाँ पर आपकी ऐसी क्या ऊर्जा डेवलप हो गई, वहाँ पे ऐसी आपकी कौन सी दबी हुई शक्ति डेवलप हो गई। ये सब वही बता सकता है जो इससे होके गुजरेगा। धीरे धीरे प्रतिदिन मल का लेपन करके अपने शरीर पर रात्रि को बारह बजे बैठने का आदेश था। बारह बजे से तीन बजे तक का मेरा समय काल था और उस समय काल में जितनी भी वहाँ पर आत्माएं थीं, जितनी भी प्रेत आत्माएं थीं, जितनी भी निकृष्ट शक्तियां थीं, वो सब जागृत हो जाती थीं और इतना तांडव मचाती थीं, वहां पे बैठना मुश्किल हो जाता था। इतनी बदबू आती थी। स्व की तो जितनी थी वो थी ही, लेकिन आसपास इतनी बदबू आती थी, इतनी बदबू आती थी, कोई आपका जमीन से निकल के आपका खून पीने के लिए आतुर रहता था। बार बार बलि मांगी जाती थी, बलि दो वरना हम स्वयं उड़ा के ले जाएंगे और इतनी बुरी तरह पटकेंगे ऊपर से नीचे कि कुछ नहीं प्राप्त होगा जो करने आया हो। इस प्रकार से रात्रि भर बहस होती थी बहुत ज्यादा, और मैं चुपचाप शांति से अपने मंत्र जाप को करता रहता था। ये रात्रि का प्रतिदिन का खेल हो गया था। जैसे ही मैं जाप करने बैठूं वैसे ही सारी चीजें आके सामने बैठ जाएं, घूरने लगे। किसी के मुंह से रक्त बह रहा है, किसी के नाक से बह रहा है, किसी के कान में से मवाद बह रहा है, कोई गलत गलत हरकतें कर रहा है। धीरे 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 उनका जो दायरा था वो मेरे समीप आने लगा, जैसे शायद कोई मित्रता करने के लिए आतुर हो रहा हो। लेकिन इन इन तरह की इस तरह की जो आत्माएं हैं, इस तरह की जो शक्तियां हैं, इस तरह की जो योनियों में पड़े हुए जीव हैं, उनकी मनोदशा, उनकी जो भावदशा, उनकी संस्कारों की वजह से जो उस योनियों में पड़े हुए हैं, उनको बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ।
इनकी धूर्तता, इनकी चालाकियां इतनी उच्च कोटि की होती हैं। आप मनुष्य लोगों में अगर कोई बहुत ही दुष्ट प्रवृत्ति का, बहुत ही शैतानी प्रवृत्ति का अगर आप देखें, कोई व्यक्ति अगर आपको आपके जीवन में टकराए, वैसे अगर हजार लोग, दस हजार लोग आप एक साथ जोड़ लें, उस प्रकार की निकृष्ट, उस प्रकार की पैशाचिक, उस प्रकार की गंदगी से भरी हुई आत्माओं का वहां पे जमाड़ा जमावड़ा था। मैं हृदय से बहुत सॉफ्ट, बहुत भोला प्रकृति का व्यक्ति वहां कैसे रहा होऊंगा ये मैं स्वयं ही जानता हूं। एक एक पल मुझे वहां कचोटता था कि मैं यहाँ क्यों हूं, मैं यहाँ क्यों कर रहा हूं साधना ये बेकार में। और बार बार उचाट होता था और बार बार मैं अपनी साधना बैठता था। बार बार गुरु पर उचाट होता था, इष्ट पर उचाट होता था, साधना पर उचाट होता था। लेकिन मुझे सत्यता पता थी कि उचाट होता है, साधक हूं तो उचाट होगा। अगर मैं साधना नहीं कर रहा हूं तो क्यों उचाट होगा? छोड़ देता हूं, मेरे को क्या पड़ी, मैं क्यों साधना करूं। लेकिन मुझे पता था कि अगर साधक हैं तो भाई उचाट तो होगा ही। जैसे आकर्षण होता है साधना के प्रति, वैसे उचाट भी होता है। प्रेम होता है तो क्रोध भी होता है, दोनों की सत्यता है। तो इन सत्यताओं को समझते हुए मैं अपनी साधनाओं को आगे बढ़ा रहा था। धीरे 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 कुछ जब समय व्यतीत हुआ तो उनको मेरे निकट आने का मौका मिला और प्रतिदिन जैसे ही मैं अपनी आसन पे बैठता था, अपनी माला को पकड़ता था और वो सामने प्रकट होकर मेरे सामने बैठ जाते थे। कोई दस फीट लंबा है, कोई बिल्कुल छोटा है बौने के आकार का, कोई इधर भाग रहा है, कोई उधर भाग रहा है, कोई पत्थर फेंक रहा है, कोई हड्डियां फेंक रहा है उछाल उछाल कर, कोई थूक रहा है, कोई वहीं सामने बैठ के मेरे मल और मूत्र त्याग कर रहा है। ऐसी ऐसी गंदी हरकतें। और मुझे अपनी साधना को एकाग्रता से करना भी होता था। जो प्रथम दिन स्त्री आई थी, दस दिन बाद उसका फिर आगमन हुआ। बहुत तेज चिल्लाई, बहुत तेज। ये छवि मैं आपको दिखा रहा हूं, ये उस छवि से मिलती जुलती ही मुझे दिख रही है, इसीलिए मैंने डाला है इसमें। और ये उसका
यदि आपको ये वीडियो जानकारीप्रद, रोमांचक लगी हो तो ज्ञानवर्धन के लिए सभी साधकों के साथ साझा करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें।